अब ब्लॉग आज मैं एक ऐसी चीज डिसकस करने जा रहा हूँ आपसे जो मैं कई बार शाहिद डिसकस कर चुका हूँ उसके बाद भी इसको डिसकस करना ज़रूरी था एक सेपरेट वीडियो में एक सेपरेट टॉपिक के अंदर तोकि यह चीज है जो हुमन साइकलोजी से और यह चीज आपको मुंबई में बहुत काम आएगी मतलब यह चीज अकसर हमें पता होती है फिर भी हम भूल जाते हूँ यही नहीं करते हूँ और वह मिस्टेक यह है कि आप अपने बड़े के सामने शो आफ करते हैं अपनी नौलेच का तो बेसिकली सबसे पहली चीज त नॉलेच चाहिए किसी भी चीज के लिए आपको नॉलेच चाहिए पर आपको नॉलेच जंकी नहीं बनना तो भले ही आप दुनिया आके सारी किताबें पढ़ चुकी आप ने उसका इस्तेमाल नें किया है तो वो किसी यूज में नहीं आती है आपने एक किताब पढ़ी है पर आपने उसका फुल इस्तमाल किया है that's where you become successful so मेरे साथ जो मैं आपको अपने person experiences से बताता हूँ जिससे आपको बहुत सीखने को मिलेगा वो यह है कि जब मैंने अपने करियर के शुरुवात की थी उससे बहुत टाइम पहले मैंने किताबे पढ़ना शुरू किया था मैं बहुत किताबे पढ़ता था बहुत रिसर्च करता था बहुत इंटरनेट पे बैटके रिसर्च करता था और मैं सपने देखता था कि कोई मुझे finance करे और कोई island में जिसमें सिर्फ किताबे किताबे रख्यों मैं वहां बैटके सिर्फ बुक्स पढ़ता रहूं तो मुझे बुक्स पढ़ने का बहुत शॉटता और मैं बहुत किताबे पढ़ता था उस infinity complex को overcome करने के लिए मैंने किताबे पढ़ने शुरू करी थी तो कि मेरा वह मतलब कोई मुझे कहता था तो इस बात करने बहुत अच्छा लगता है तो इस लिए नहीं है कि मैं नेचर बहुत अच्छा conversation इस तो ऐसा नहीं है मैंने इतनी किताबे पढ़ी है कि मैंने पास इतने facts and trivias होते हैं जो मैं उनको बताता हूँ तो उनको वह interesting लगता है so my intelligence is derived intelligence otherwise है मैं अब इडिया ता stupid guy है कुछ और नहीं है मेरे पास सिवाए जो derived intelligence है from the books okay so the thing is अपर ये जो knowledge है जब मैं इसको grasp कर रहा था तो मैं बड़ा करने वाले से argue करता था मैं ये कोशिच करता था कि जो मैं बोल ला हूँ वह सही है और जो मैं बोल ला हूँ वह सही है उसका confidence मुझे इसलिए होता था क्यों कि मैंने किताब में पढ़ा होता था अब ये ज़रूरी नहीं है कि किताब में कोई चीज लिखी है तो वह ज़रू और कई बार ऐसा होता था कि वो मुझसे सीनियर होते थे और उसमें क्या होता था कि कई बार जब मैं उससे आर्गू करता था उसमें मैं आर्गूमेंट तो जीच जाता था पर एक दोस्त एक बॉस एक अपना एल्डर वो मैं थोड़ देता था मतलब वो मेरी लाइफ से चले नियुक्त है। और हो सकता है कि आपको conversation जीत पी जाओ और क्या पता आप सही हो भी पर क्या उससे आपको job मिल जाओगी नहीं अप argument जीत जाओगे पर वहाँ निकल के who is the bigger loser you because you didn't get the job that is the problem with argumenting with other people आपको अपनी knowledge रखनी है पर उसका show off नहीं करना है अपने से बड़े से अगर आप अपने knowledge का show off करोगे तो आप argument तो जीत जाओगे आप अपनी बात पर सही तो साबित हो जाओगे पर आप जो करने आये थे वो आप भूल जाओगे उस आदमी से आपको जो benefit होना था वो खतम हो जाएगा आपको एक्जामपल लेता हूँ अपनी लाइफ से मैं एक फिल्म असिस कर रहा था यह एक्जामपल मैंने पहले भी दिया है फिर से देता हूँ तो वहाँ पे एक foreigner बंदा था जो आया था उसने मुझे अपनी script दिखाया और जिन director के साथ मैं काम करता था मुझे बहुत मानते थे बहुत respect करते थे और यह जानते थे कि मैं उन से नीचे हो और यह जानते थे कि मुझे पड़ीकर दी अब उसमें क्या हुआ कि मुझे मन में मेरे मन में चल ला था कि वो मेरी तारीफ सुनके डिरेक्टर मुझे और पसंद करने लगेगा पर मुझे पाद में हेट करने लगा और हम लोग आगे जाके dispute भी हो गया क्यों क्यों कि मैं उनके सामने अब एक आदमी एक बहुत बड़े डिरेक्टर के सामने मेरी तारीफ कर रहा है कि मेरा जो इंटेलियंस लवेल हो उनसे भी जादा है विच इस नौट अगूड थिंग अगर आप 48 लॉज ऑफ पावर पड़ोगे तो आपको समझ में आगा कि सेना पती कितना भी सकसफुल हो अगर राजा से उपर जाता है तो राजा उसे खतम कराया था तो एक कहानी है 48 लॉज ऑफ पावर नाम पी जो किताब है वाई वाही वाही करते हैं और रिवार्ड में राजा उससे क्या देता है राजा उसका सरकलम करवा देता है और उसका नाम कहीं नाम राजा को ऐसा लगा कि सिटिजन की नजर में उसका नाम राजा से उपर हो रहा है तो उसको अटा दिया वैसे ही अगर आप क्रिसलर कॉप्रेशन और फॉर्ड का पढ़ोगे तो हेंरी फोड के सामने एक टाइम में लियाएक को का जो की वाइस प्र आर्टिकल सपर रहे था उसके उपर and he got jealous of him and he fired him from the job अबाद में Lee Aikoga ने जागे क्रिसलर जोइन की और क्रिसलर उस ताइम पर बैंकरप्सी के मोड पिती पर Lee Aikoga ने उस कंपनी को ऊपर उठाया बाद में खेर वो इस अपर इस्टोडी है क्लाइमेक्स में एक रात को बात बहुत बढ़ गई क्या उससे मेरी जॉब बची नहीं हम दोरों के बीच में जगड़ा हुआ अगले दिन से मैं इस तरह से चीजह होने चाहिए इस दा iş में आपका मूवी बनने के लिए क्लेगोn मेरा प्रोजेक्ट नहीं है मेरी कहानी नहीं है मेरा प्रोडूसर नहीं है उनको जो बनाने वो बनाए अगर उनको कुछ चेंजस कराने थे तो मुझे कर देने चाहिए थे मुझे इतना स्टिक्ट हुने का जूरत थी होती चूतिया पर का डिसीजन था वह मेरा ऐसा ही बहुत सारे जगें पर ऐसा हुआ है कि मुझे लगाए कि सामने वाला मेरी इंटैलियंस से प्रभावित हो जाएगा और वो प्रभावित होने के बजाए इंसिक्यूर हो जाता है तो इस वेरी स्टुपेड तो मेक समवन इंफरंट उफ्यों इंसे क्यों अगर आप वह इंटेशनली कर रहे हो ठीक है पर अगर आप वह वह विदाउट कर रहे हो तो गलत है लाइक जब मैं मुंबई की शुरुआ है मुंबई में आया था शुरुआत में तो मैं हाउट व कुछ नहीं होगा वह आगमन जीत आ खुछ हो आप उससे दूसरी बात या कर सकते हो और उसको इस्तमाल कैसे करना है यह जानना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए मैं कहता हूँ दो किताब पढ़ना बहुत ज़रूरी है 48 laws of power and how to influence influence people और एक चीज़ है कि आपका ego हमेशा बार बार उसके बीच में आता है मैं क्यों कि वह किताब पढ़के गया था how to influence influence people तो उस टाइम पे जब मैं मुंबई में किसी से मिलता था तो मैं एड़ा बनके पेड़ा खाता था मैंने ऐसी ऐसी लड़क्यों के साथ काम किया है जो मुझे उमर में छोटी थी है और मुझे पता है कि वह मुझे उमर में छोटी है उसके बाद भी मुझे दीदी बोलता था और वो मुझे चोटे भाय की तरह करती थी, और मुझे पूरी तरह से help करती थी, उन्हों नों मुझे 5-5-6-6 काम दिलाएं, ऐसे-इसे लोगों से मैं मिला उगां। इनको मैं भाईया सर कहके बात करता था रहा चूजा बन के रहता था और और मेरी कभी नहीं करते पर इनिशल लेविल पर येडा बनके पेडा खाना ही बेस्ट चीज है किसी के सामने अपनी नौलज में दिखा रहा है कि आपको सिर्फ सीखना है लोग आपको बुला बुला करेसे कीसे यहां की सब्सक्राइब कर देखा है इवें दो उसे नहीं पता है और वह एक्ष्ट वह एजूम करके बैठा है कि उसको पता है उसको पता है मैं उसको सही ग्यान दे रहा हूँ but he won't accept it ना जब तक मैं उसका बॉस नहीं होता हूँ आपको किनारे कर दो मुंबई में बहुत अगर आपके अंदर ego है आप successful नहीं हो पाओगे जैसे अभी करन के साथ interview हुआ था उसमें उसने बताया है कि rejections में आपको कभी rejections personally नहीं लेने चाहिए अगर आपके अंदर ego है तो आप rejections को personally लोगे आप बहुत जगे reject होगे बहुत जगे आपको ना मिले ही पर इसका मतलब यह नहीं है कि आप उसको personally लो कभी भी किसी भी चीज को ego का question मत बनाओ ego हटा दो बेज़ती accept करो चितनी बेज़ती होती है मंदा पहले से ही मन बना लो तो आपको चिंता ही नहीं होगी कहीं भी जा सकते हो आप बदना क्या होगा कि दो प्रोट्वेशन हाउस में जाओ गया दो तीन जगे जाओ वहां पर बेज़ती होगी तो उसके आप इतने डिप्रेशन हो जाओगे कि मुंबए कैसी गंदी जगे यहां पर कुछ नहीं होता यहां पर कास्टिंग काउच है यहां पर वैसा है करते क जाए आप कैसे कैसे लोग है जाओ वहां नॉर्मल है यहां अपना जो इगो है उसको किनारे कर पने जो पर्सूनल बायस है उसको किनारे कर thou और फोकस सिर्फ एक चीज़ पर रखो कि मुझे यह चीज़ करनी है लाइक आपको डिरेक्टर बना है तो उस पर फोकस रखो लोग क्या कर रहे हैं कैसे कर रहे हैं कैसे दुनिया चल लेए मत पढ़ो उसमें दुनिया बदलने के चक्कर है मत पढ़ो कबिस्तान लोगों से भ मैं तो आपने काम से काम रखूँगा मैं तो यह करूँगा नहीं तो रूल्स है वो फॉलो करने पढ़ेंगे आपको human communication सीखना पढ़ेगा आपको लोगों से deal करना सीखना पढ़ेगा सबसे important चीज़ है मेरी script writing बहुत अच्छी है उसके बाद भी अभी तक देखो मैं कोई खास script निकली नहीं है बाहर उसके पीछे कानार सिर्फ एक था arrogance मैंने जिनके साथ बी काम किया मैंने हमेशा उनको बहुत बड़ीया script लिखके दी बहुत बड़ीया draft लिखके दी चालिस चालिस पर लिखके दीए पर कोई बिसक्रिप निकल नहीं पाई कहीं मेरी गलती थी मैं मानता हूं मेरी गलती थी क्योंकि मैं बिल्कुल perfection के पीछे पढ़ाता हूं perfection नहीं होता है पर जब recently मैंने कुछ बड़े writer के साथ काम किया जिन्होंने मुझे बुलाया आपको पैसे मिलते हैं और आप राइटिंग करता है मेरे साथ यह बहुत हुआ है कि मेरे को बुलाया जाता था पहले से बता देते हूं कि आपको नाम क्रेडिट नहीं मिले आपको स्क्रिप्ट लिखके देनी है वह टोटल भरोसे पर होता है वह मुझे एक एडवांस देते हैं पच्छे सजार पचास जार एक लाख रुपए का और कहते हैं कि यह पॉइंट्स हैं वह मुझे पूर्य स्क्रिप्ट यह कहाली पिने समझाते हैं वन लाइन देते हैं कि इस पर तुम्हें 15 पेज लिखके पर वह आपको उतना ही ब्रीव देते हैं उसके आपका एक्सपैंड करना होता है तो फिर देर सो दो सो पन्ने की मैं स्क्रिप्ट लिखता हूं उनको देता हूं पैसे लेता हूं यह मैंने बहुत सारे लोगों के लिए किया है और क्रेड़िट मैंने नहीं लिया हमाँ पर चोब एक टाइम था जब मुझे करेड़िट का बिल्कुल भी शौफ नहीं था और उसका ही खामेजा मैं भुवत रहा हूं कि मैंने क्रेड़िट के पीछे कभी नहीं नहीं है तो मैं लोगों को दिखा नहीं सकता है बहुत किया क्या क्या है तो गोस्त रेटिंग मैंने करी अलगी है तो मैंने क्सी होते हैं और एस्पषन के नाम का नामिए बता सकता ऑई मुझे बताना भी दिन चाहिए ना मैं उसक कर सकताँ ना सब लोग ले सकता हूं तो तो मैं नहीं करूँगा वो गलथ है वो बिल्कुल लिंक करना चाहिए अगर आप किसी भी चीज में किसी भी प्रोफेशन में हो सही हो जा गलत हो आपको अपने अथिक्स होते हैं जो आपको फॉलो करने चाहिए आपको पैसे मिल जाते हैं और आप बढ़ी आपको लालच होता है कि मैं जो स्कृप्ट लिख रहा हूँ बहुत बढ़ी हा स्क्रिप्ट हो और उस लालच में आप बहुत साइचेंज करते हो कई बढ़ आर्गुमेंट करते हो इवें जिसका कॉंसेप्ट आप उससे आर्गुमेंट करते हो तो वहाँ पर चीज गलत होनी शुरू हो जाती हो वह नहीं करना चाहिए मैं एक हाल से करियर के शुरुआत में आपको कभी कोई भी एड़ेमेंट नहीं होना चाहिए अरोगेंट नहीं होना चाहिए करियर के आप आगे जाके जो एड़ेमेंट कर चुका था अपनी फिल्में लिख चुका था इतना काम कर चुका था तो वह सब चीजें आपको कोई रिमाइड नहीं कराता है कई बर क्या होता है कि तो आं बहुत ज़्यान पाते हो, जैसे मैं हूँ, कई बाद ज़्यादा बोल लेता हो, या ज्यान दे दिया लोग को बहुत ज़्यादा, तो उस पे लोग घबराते भी है, इसको क्या बताएं, इसको सब पता ही है, इसको नहीं बदाना चाहिए वनना इसका भी एक argument लेगा कई बार जो intelligence होती ही ना वो भी बड़ी detrimental होती है लिए मेरा दिमाग जो है वो इतना powerful हो चुका है because किताब पढ़ते पढ़ते वो justifications reasons create कर लेता है मैं कुछ भी काम करता हूँ justifications reasons create कर लेता हूँ and that is very harmful is very harmful and I know that how my brain works I know कि मैं कुछ भी गलत करूँगा मैं उसके justification reason create कर लूँगा मैं अपने mind को justify कर लूँगा कि मैंने वो action क्यों लिया but मुझे पता है कि वो गलत है और मुझे अपने उस दिमाग की भी आवाज सुननी है उस दिल की आवाज भी सुननी है कि मैंने जो किया वो गलत है I have to accept it I cannot justify it तो जो किताबे मैंने बहुत ताइम पहले पढ़ी थी जिन्हों ने मुझे help किये था I have started reading them just to understand अच्छा ये जो vlog में बनाता हूँ लोगों से बात करता हूँ इसमें जो मैं बात करता हूँ कई बात करते करते मैं ऐसी बात है बोल जाता हूँ जो मेरे दिमाग के subconscious mind में है पर मैंने कभी वो बहुत दिन से discuss नहीं करी है अपने आप से भी discuss नहीं करी है तो मैं उनको खुझ से फिर discuss करने लगता हूँ मैं तारीफ तो कर रहा हूँ पर मैं उस किताब को पूरी तरह सब भूल चुका हूँ आपको उसके अगेंस जाके काम करना है that's how you become successful लोग कहते है पॉस्टिव रहना इसा नहीं होगा याप आज पॉस्टिव विडिवी की पचास किताब पढ़ लोगे तो आप जिन्दी बाद पॉस्टिव रहोगे वैसा नहीं होगा हमें इनएरंटी निगैटिव हम भेसिकली निगैटिव हैं ही तो जब हमें मेनद करनी चेह में परते हैं पॉस्टिव होनेwyn बेकार हैं तो English race है वो समझते हैं कि Blacks खराब हैं Blacks समझते हैं कि दूसरे खराब हैं हर किसी का वो चलता रहता है So humans by nature feel have this arrogance that they are superior वो हमारे human blemishes है हमारे human sins है हमें उनको overcome करना पड़ता है successful होने के लिए तो उस पर work करिए just figure out what it takes to become successful and apart from how to win friends and influence people by Dale करनेगी एक और किताब है जो मैं आपको recommend करता हूँ जो आपको जरूर पढ़ी चाहिए वो है 48 Laws of Power by Robert Green जो जिन लोगोंने मेरे कहने पर how to win friends and influence people पढ़ी है Dale करनेगी वो please 48 Laws of Power भी पढ़ें तो मुझे रगता है कि आपको किताब बहुत सदा help करेगी Mumbai जाने के पहले do read that book तो इसी के साथ मैं ये vlog खतम करता हूँ और मिलते हैं जल्दी next vlog के साथ please watch and share my videos and like my videos and do subscribe to my channel if you are watching this and you haven't subscribed till now bye-bye